सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को ऐतिहासिक फैसला दिया है, जिसमें सात न्यायाधीशों की पीठ ने सर्वसम्मति से कहा कि रिश्वत लेकर सदन में मतदान करने या भाषण देने पर आपराधिक मुकदमे से छूट नहीं सकते। रिश्वत लेकर अगर सदन में वोट देने वाले अब संसदीय विशेषाधिकार की आड़ लेकर नहीं बच पाएंगे। भ्रष्टाचार को लेकर जो फैसले लिए जा रहे हैं, अगर ऐसा होता है तो भारत की ही तरक्की होगी। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। भ्रष्टाचार, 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 परिवारवाद, परिवारवाद, परिवारवाद। 2014 के बाद से ही हम भ्रष्टाचार को लेकर बहुत सारी बातें सुनते आए हैं, क्योंकि सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यही कहा था कि जब बीजेपी सत्ता में आएगी तो भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म किया जाएगा। आज ऐसी बहुत बड़ी खबर आपके लिए लेकर आ रही हूं इतिहास के पन्नों से, जो बहुत जरूरी है जान लेना, क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा बात इसी चीज की हो रही है। और सुप्रीम कोर्ट ने भी कहीं ना कहीं एक फैसला सुनाया है जो सोचने पर मजबूर कर देगा कि वाकई सुप्रीम कोर्ट अपने उसी फैसले पर इकतीस साल बाद भी अटल है, अजग है। जानना जरूरी है एक भारतीय होने के नाते, एक जागरूक वोटर होने के नाते, एक जिम्मेदार व्यक्ति होने के नाते। रिश्वत लेकर अगर सदन में वोट देने वाले अब संसदीय विशेषाधिकार की आड़ लेकर नहीं बच पाएंगे। ऐसे सांसदों-विधायकों को अब विशेषाधिकार का कवच नहीं मिलेगा। जी हां, सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को ऐतिहासिक फैसला दिया है, जिसमें सात न्यायाधीशों की पीठ ने सर्वसम्मति से कहा कि रिश्वत लेकर सदन में मतदान करने या भाषण देने पर आपराधिक मुकदमे से छूट नहीं सकते। अक्सर ऐसा होता है। कोर्ट ने कहा कि रिश्वत लेकर सदन में मतदान करना या भाषण देना सांसदों-विधायकों को मिले संसदीय विशेषाधिकार के तहत नहीं आएगा। कोर्ट ने कहा है कि रिश्वत लेने का अपराध उसी पल हो जाता है जब सांसद या विधायक रिश्वत लेता है या लेने के लिए तैयार हो जाता है। उसके बाद वो वोट देता है या नहीं देता, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोर्ट ने कहा कि सांसदों-विधायकों का भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी भारतीय संसदीय लोकतंत्र की नींव कमजोर करती है। विपक्ष भी चीख चीख कर यही कह रहा है, लेकिन विपक्ष दूध का धुला नहीं है। यानी रिश्वत लेकर कोई राज्यसभा उम्मीदवार के लिए वोट डालता है या किसी पार्टी या सरकार का समर्थन करता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई होगी। अभी कुछ दिन पहले ही राज्यसभा चुनाव हुए हैं, उसमें भी अगर ऐसा होता तो शायद कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाती। केंद्र सरकार की ओर से भी सुप्रीम कोर्ट में दलील दी गई थी कि भ्रष्टाचार के मामले में किसी को विशेषाधिकार नहीं दिया जा सकता। राजनीति के लिहाज से महत्वपूर्ण और देश की संसदीय राजनीति पर असर डालने वाला ये फैसला प्रधान न्यायाधीश D Y Chandrachud, A S Bopanna, M S Suresh, P S Narasimha, J B Pardiwala, Sanjay Kumar और मनोज मिश्रा की सात सदस्यीय पीठ ने सर्वसम्मति से सुनाया है।
सात न्यायाधीशों की पीठ ने उन्नीस का पीवी नरसिम्हा राव मामले में दिया पाँच न्यायाधीशों का बहुमत का जो फैसला है पलटा है। उसमें कहा गया था कि जो सांसद विधायक रिश्वत लेते हैं, उसके मुताबिक वोट देते हैं, उन्हें संसदीय विशेषाधिकार प्राप्त होगा, उन पर आपराधिक मुकदमा नहीं चलेगा। लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला, जबकि जो सांसद विधायक रिश्वत लेकर निर्देशों के मुताबिक मतदान नहीं करते और अपने मन से मतदान करते हैं, उन पर आपराधिक मुकदमा चलेगा। यानी कि अगर आपने रिश्वत ली है, मान लीजिए, वो छोटे से सरल तरीके से समझा देती हूँ, अगर आपने रिश्वत ले ली है, पैसा ले लिया है और आपने उसी आधार पर वोट नहीं दिया तो आप पर मुकदमा दर्ज होगा, तो आपराधिक मुकदमा आप पर चलेगा। लेकिन अगर आप रिश्वत ले लेते हैं, मतदान वहीं करते हैं, तो फिर कोई मुकदमा नहीं चलेगा, ऐसा पहले कहा गया था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। साल उन्नीस सौ तिरानवे था और देश की अर्थव्यवस्था के दरवाजे विदेशी कंपनियों के लिए खुल चुके थे। पीवी नरसिम्हा राव की अगुवाई में चल रही कांग्रेस की सरकार पीठ थपथपा रही थी, लेकिन उसी समय एक ऐसा कांड हुआ कि पूरा देश हिल गया था। दरअसल पहली बार सांसदों पर घूस लेने के आरोप लगे थे। शायद इससे पहले बहुत कम ही ऐसा सुना और देखा जाता होगा। तब तक हमने देखा था कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी उतनी सक्रिय नहीं थी, लेकिन अब तो एक बात अगर आप कहते हैं तो सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती है। देश की सबसे बड़ी पंचायत संसद की पवित्रता पर अब तक का यह सबसे बड़ा सवाल था। इकतीस साल बाद यह घटना फिर से भारत की राजनीति में सुर्खियों में है। वजह सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला। सुप्रीम कोर्ट की सात जजों की बेंच ने कैश फॉर वोट पर अपने ही 26 साल पुराने फैसले को पलट दिया। आश्चर्यचकित करना सुप्रीम कोर्ट का वैसे तो काम है, सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय है, लेकिन अपने ही फैसले से पलट जाना कहीं ना कहीं देखिए जरूरी है। इसीलिए चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच ने कह दिया है कि रिश्वत लेकर सदन में वोट देने या सवाल पूछने पर सांसदों या विधायकों को विशेषाधिकार के तहत मुकदमे से छूट नहीं मिलने वाली। 1998 में सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की बेंच ने अपने फैसले में रिश्वत लेकर सदन के भीतर वोट देने को विशेषाधिकार माना था, जैसे कि मैंने अभी बताया। उस वक्त पाँच जजों की संवैधानिक बेंच ने बहुमत से कहा था कि सदन में भाषण देने या वोट देने के लिए रिश्वत लेने पर सांसदों और विधायकों के खिलाफ कोई मुकदमा नहीं चलेगा, लेकिन अपने ही फैसले को अब सुप्रीम कोर्ट ने बदला है। कोर्ट ने कैश फॉर वोट मामले में सुनवाई क्यों की? जरूरी था, जरूरी था ऐसे सांसदों, ऐसे विधायकों को बेनकाब करना जो रिश्वत लेते हैं तब वोट देते हैं। हम तो विश्वास करते हैं ना, हम जैसे लोग, आम जनता कैसे विश्वास कर ले, ये जरूरी था और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला भी लिया है। 1998 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कैश फॉर वोट कांड का मामला खत्म हो गया था, लेकिन 2012 में इसका जिन फिर से निकला। दरअसल 2012 के राज्यसभा चुनाव में झामुमो की सीता सोरेन पर राज्यसभा के निर्दलीय प्रत्याशी आर के अग्रवाल से डेढ़ करोड़ रुपए लेने का आरोप लगा।
मामले की जांच सीबीआई को सौंप दी गई। सीबीआई ने इस केस में सीता सोरेन के नौकर को सरकारी गवाह बना दिया। अब कोर्ट में सोरेन की तरफ 1998 के नरसिम्हा राव वर्सेस स्टेट मामले की दलील दी गई, जिसके बाद ये मामला फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। सुप्रीम कोर्ट इस पर फिर से सुनवाई करने को राजी हो गई। कैश फॉर वोट कांड में सात जजों की बेंच जो है वो गठित कर दी गई थी। देखिए, आप समझ रहे होंगे कि कैश फॉर वोट आखिर है क्या, तो बहुत इजी सी लैंग्वेज में समझा देती हूँ। 1993 में भारतीय जनता पार्टी और सीपीएम समेत कई विपक्षी दलों ने नरसिम्हा राव सरकार के खिलाफ संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था। विपक्ष के साझा गठबंधन के पास पर्याप्त बहुमत भी था, लेकिन फिर भी राव सरकार बचाने में सफल रहे। राव के विश्वासमत हासिल करने के बाद विपक्ष ने सरकार पर हॉर्स ट्रेडिंग, हॉर्स ट्रेडिंग खरीद फरोख्त का आरोप लगा दिया। विपक्ष के इस आरोप को 1996 में तब बल मिला जब झामुमो के एक सांसद शैलेंद्र महतो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कैश फॉर वोट कांड का खुलासा कर दिया। राव ने बूटा सिंह को सौंपी सरकार बचाने की जिम्मेदारी। आगे समझते हैं। तत्कालीन झामुमो सांसद शैलेंद्र महतो ने 1996 में खुलासा करते हुए कहा था कि सरकार गिरने के खतरे को देखते हुए तत्कालीन स्पीकर शिवराज पाटिल ने अविश्वास प्रस्ताव पर बहस के लिए तीन दिन का समय आवंटित किया। स्पीकर के समय आवंटित करते ही पीएम राव ने जोड़ तोड़ की कमान कद्दावर कांग्रेसी बूटा सिंह को सौंप दी थी। अब बूटा ने पहले कांग्रेस को जोड़ने का अभियान चलाया। उस वक्त नरसिम्हा राव ने कांग्रेस का एक खेमा काफी नाराज था। इस खेमे का नेतृत्व अर्जुन सिंह कर रहे थे। कांग्रेस को जोड़ने के बाद बूटा सिंह ने दूसरे दलों को साधने की रणनीति भी तैयार कर ली। अब सिंह के निशाने पर अजीत सिंह की पार्टी और शिबू सोरेन की झामुमो थी। दोनों के पास लोकसभा में कुल 24 सांसद थे। देर रात की मुलाकात और 40-40 लाख का ऑफर, यहां से शुरुआत होती है। सीबीआई को दिए अपने बयान में झामुमो के तत्कालीन सांसद शैलेंद्र महतो ने बताया कि वोटिंग से दो दिन पहले बूटा सिंह झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन से मिलने आए थे। यहीं पर सिंह ने सभी सांसदों को सरकार के पक्ष में वोट देने के लिए मना लिया था। झामुमो की तरफ से डील फाइनल करने की जिम्मेदारी शिबू सोरेन ने सूरज मंडल को सौंपी थी। महतो के मुताबिक डील तय होने के बाद बूटा ने सभी सांसदों को तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव से मिलवा दिया। अब राव ने हम सभी को झारखंड राज्य बनाने का आश्वासन दिया था। ये वजह थी और इसी वजह से सांसद बिक गए, विधायक बिक गए। शैलेंद्र महतो ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव से मिलने के बाद हम लोग ललित सूरी के होटल हॉलिडे इन में पहुंचे थे, जहां पहले से ही केंद्रीय मंत्री वीसी शुक्ला, आर के धवन बैठे थे। हम लोग जब वहां पहुंचे तो शुक्ला ने 40-40 लाख रुपए सभी को दे दिया। बिक गए आप तो 40 लाख रुपए में, और आज से 31 साल पहले या 25 साल पहले 40 लाख की कीमत आप समझ सकते हैं कि कितनी हुआ करती थी।
पैसे लेने के बाद हम लोग वापस रांची आ गए, फिर वोटिंग के दिन दिल्ली पहुंचे। अजीत सिंह की पार्टी भी टूटी, सात ने क्रॉस वोटिंग कर दिया। वोटिंग के दौरान अजीत सिंह की पार्टी भी टूट गई थी। सिंह के पास उस वक्त 20 सांसद थे, लेकिन कांग्रेस ने सात सांसदों से क्रॉस वोटिंग करवा दी। इसी क्रॉस वोटिंग की वजह से राव के समर्थन में दो सौ पैंसठ वोट पड़े थे। क्रॉस वोटिंग समझ रहे होंगे आप, अभी राज्यसभा चुनाव हुए थे उसमें भी ऐसी क्रॉस वोटिंग हुई थी, जो विपक्ष के दो सौ इक्यावन से चौदह ज्यादा था। कांग्रेस के पास उस वक्त सिर्फ 244 सांसद थे। वोटिंग में अजीत सिंह पार्टी के करीब सात सदस्यों ने सरकार के पक्ष में मतदान कर दिया। हालांकि इन सदस्यों को पैसे मिले या नहीं, इसका कोई पुख्ता सबूत तो हमें नहीं मिल पाया है, लेकिन कहा तो ऐसे ही जाता है। अजीत सिंह के सांसदों को साधने की जिम्मेदारी बलराम जाखड़ और भजन लाल को मिली थी। इस क्रॉस वोटिंग ने अजीत सिंह के राजनीतिक करियर को काफी नुकसान पहुंचाया था। हवाला का पैसा था, खपाने के लिए अपनाए थे ये हथकंडे। कैश फॉर वोट कांड में खरीद फरोख्त को लेकर जो पैसे उपयोग में लाए गए थे उसको लेकर भी बड़ा खुलासा हुआ था। झामुमो के तत्कालीन सांसद शैलेंद्र महतो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आरोप लगाया था कि सभी पैसा हवाला कारोबारी एसके जैन के दिए गए थे। अब सीबीआई को दिए अपने बयान में महतो कहते हैं कि विवादास्पद धर्मगुरु चंद्रा स्वामी और केंद्रीय मंत्री सतीश शर्मा को तीन करोड़ रुपए दिए थे। इसी पैसे को सांसदों के बीच बांटा गया था। सीबीआई की ओर से कैश फॉर वोट मामले में दाखिल चार्जशीट के मुताबिक पैसे खपाने के लिए जेएमएम के सांसदों ने कई हथकंडे अपना दिए थे और सबसे पहले पैसे को पार्टी फंड में डाला गया था। उसके बाद सांसदों की तरफ से दो दो हजार का कूपन दिया गया, खरीदा गया। सीबीआई के मुताबिक झामुमो ने कैश फॉर वोट के पैसों को दो प्रतिशत के हिसाब से ब्याज पर लगाने की व्यवस्था भी कर दी थी। आगे कभी पूरा जुगाड़ देशी भाषा में कहें तो कर लिया था। 1998, इससे पहले 1996 की बात कर लेते हैं। ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, जिस पर 1998 में पांच जजों की संवैधानिक बेंच ने सुनवाई पूरी की। मामले में नरसिम्हा राव और बूटा सिंह आरोपी थे। नरसिम्हा राव की तरफ से कोर्ट में कहा गया कि इस तरफ मामले की सुनवाई से अनुच्छेद 105 दो कमजोर होगा, जिसमें संसद को कई विशेषाधिकार मिले हैं। कोर्ट ने बहुमत से फैसला सुनाते हुए मामले की सीबीआई जांच पर रोक लगा दी। 2000 में दिल्ली हाई कोर्ट ने सीबीआई को सही सबूत पेश नहीं करने के लिए फटकार भी लगा दी। अब कोर्ट ने कहा कि सीबीआई ऐसा कोई सबूत पेश नहीं कर पाई जिससे ये साबित हो सके कि पैसे सरकार बचाने के लिए दिए गए थे। मामला रफा दफा बच गए, लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि कोर्ट ने अपने ही फैसले को बदल दिया है, पलट दिया है। तो अब कहीं ना कहीं जागरूक व्यक्ति भी है, जागरूक लोग हैं, जागरूक मतदाता हैं और कहीं ना कहीं ये समझा जा सकता है कि अब भ्रष्टाचार से आप बच नहीं सकते। जितना बचना था आपने बच लिया, आप नहीं बच पाएंगे।
और शायद भ्रष्टाचार को लेकर जो फैसले लिए जा रहे हैं, अगर ऐसा होता है तो भारत की ही तरक्की होगी और जाके आगे भारत होगा। जो अगर सैंतालीस में जो टारगेट रखा गया है दो तक कि भारत विकसित देश बन जाएगा, तो उसमें कहीं ना कहीं ये एक महत्वपूर्ण कड़ी साबित होगी। आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि इस मामले के बारे में आपको पता था, कितना आप जानते थे, और जिनको नई जानकारी मिली है वो भी लाइक ज़रूर करें, वीडियो कमेंट ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, कल फिर लौटेंगे किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।